Hey guys, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to hide photo and videos. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इस डिवाइस में किस तरीके से फ़ोटो एंड वीडियोस को हाइड कर पाएंगे, गैलरी से कैसे छुपाना है फ़ोटोज़ को और वीडियोस को। सो इस वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all, यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन है फाइल्स, तो इस फाइल्स वाले एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर है ये है फाइल्स, तो इसे ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है नीचे की ओर और यहाँ पर आपको मिल जाता है सेव फोल्डर, तो इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको एक पैटर्न या फिर पिन सेट कर लेना है, तो यहाँ पर हम पैटर्न पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक सिंपल सा पैटर्न ड्रॉ कर लेते हैं। जो भी आपको ड्रॉ करना है वो कर लेना है। और इस तरीके से आपको 5 डॉट्स वाला यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पर 5 डॉट्स का कर लिया। और इसके बाद नेक्स्ट करना है, दोबारा से वही पैटर्न आपको ड्रॉ कर देना है। ओके, इसके बाद यहाँ से इसे नेक्स्ट कर देना है। ये आपका पिन सेट हो चुका है पासवर्ड। यहाँ से बैक चले जाना है सिंपली, और यहाँ से आपको इमेजेस पे या वीडियोस पे जो भी आपको यहाँ पर हाइड करनी है वो इस तरीके से यहाँ पर खोलनी है और प्रेस करके यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पर आपको 3 डॉट पे जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है इधर नीचे की तरफ मूव टू सेव फोल्डर, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना पैटर्न ड्रॉ कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपके फ़ोटोज़ हाइड हो चुके हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। अगर आप इमेजेस पे जाएंगे तो सिर्फ 2 फ़ोटो दिखेंगे, पहले यहाँ पर 4 फ़ोटो दिख रहे थे। ओके, तो यहाँ पर आप जाते हैं सेव फोल्डर में और यहाँ पर सेव फोल्डर को यहाँ पर ओपन करते हैं। पैटर्न डाल के यहाँ पर हमारे दोनों फ़ोटोज़ आ चुके हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोटोज़ को हाइड करवाएंगे। और अगर आप यहाँ से वीडियोज़ हाइड करनी है तो यहाँ पर वीडियोज़ पे जाएंगे और यहाँ से प्रेस करके रखेंगे, 3 डॉट पे जाएंगे, मूव टू सेव फोल्डर, तो यहाँ से वीडियोज़ भी हाइड हो जाती हैं। डॉक्यूमेंट्स करनी है तो वो डॉक्यूमेंट्स या ऑडियो इसी तरीके से आपको हाइड कर लेनी है। ओके, रिकॉर्डिंग वगैरह करनी है हाइड तो यहाँ से कर सकते हैं। और अगर आप इस सेव फोल्डर को हाइड करना चाहते हैं यहाँ से, तो इसके लिए 3 डॉट पे जाना है, हाइड सेव फोल्डर, तो यहाँ से ये हाइड सेव फोल्डर भी यहाँ से छुप चुका है। यहाँ से ये भी आपको नहीं देखने वाला है कि आपने कोई फ़ोटोज़ को वीडियोज़ को हाइड भी किया है। Okay, so guys, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।